गतरात्री आठ पजे प्रधान मंत्रुजी के टीवी चैनल पर पूरे भारत में किस दिन के लिए पूर्ण रूप से लोगडाउन का समाचार सोनते ही लोगों में हड़ तंफ मच गया वो आठ पजे के बाद बाजार में करियाना दुकानों जरुतमन वस्तुओं को लेने के लिए भीड नजर आई जानकारी देते हुए वकील कृतेश जैन ने बताया कि उन्होंने जैसे ही टीवी पर प्रधान मंत्रुजी का बयान सुना तो सुयम दुकान पर जरुतमन समाल ल और नैतिक जिम्मेवारी समझे जाखलमंडी के करियाना दुकानदार मोनु ने बताया कि जाखलमंडी में अभी तक ग्राहक को सामान उपलब्द करवाया जा रहा है वो जो रेट चल रहे हैं उसी रेट पर ग्राहकों को समान तिया जा रहा है वायरस के बचाव के लिए प पैकिंग कर ग्राहकोद दिया जाता है ब्यूरो रिपोर्ट एपन हरियाना तेजी बतायें कि राग के समय में आप राश्र की दुकान पर कैसे पोचे और क्या कारण है ज़र जनता को क्या संदेश करने के लिए आया है कि जनता को क्या संदेश दिया जाता है कि सभी अपने घर में लोग आउट नहीं ता कि कि बिमारी के बचकर रहें सुत्रों के हवाले से ख़बर है मार्केट में कि करयाने वालों ने अपनी मनमनी करनी स्टाट कर दी है और राशन के रिट को बढ़ा दिया है जाखल में ऐसी कोई कर्यानेवालों में कोई मनवानी नी की और जाखल के अंदर जो रेट पीछे से दालों ये उसी की भाव से गराकों को दिये जा रहे हैं यहां जाखल मंडी में भाई चारा बना हुआ है किसी परकार की कोई दिक्त नहीं है जैसे किसी भाई को राशन की जरूरत है उसको समय के अनुसार राशन दिया जाता है कोई रेट भाव या मोल बदा कर नहीं दिया जाता क्या जो राशन लेने कस्टमर आता है उससे आप तीन फुट की दुरी बना कर रखते हैं जरूर जी हम श्री परदान मंत्री निरेंदर मोती जी ने कहा है कि आप दो पुट की दूरी पर गाग को खड़ाएं और जैसे भी एक ग्राव को अंदर समान देने के लिए आप समान पैक करें और उसे दो पुट की दूरी पर खड़ा कर दें तो यह क्रियाने वाले की तरफ से मुहीम की हम आप जो राशन है उनको पैकिंग प्रवाड़ कर भाएंगे जो भी राशन है जो ग्राव लेने आएगा आप उसको पैकिंग करकर बाहर से ही दे देंगे हाजी जो यहने की ग्राक समान लेने आता है हम उसे अंदर से पैक करकर बाहर लफाफा में समान डाल कर उस ग्राक को दे दिया जाएगा